हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कोलकाता का बहुत ही टेस्टी और फेमस pantras बनाने की recipe. ये बहुत ही टेस्टी लगता है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे आप chicken roll भी बोल सकते हैं क्योंकि ये बिल्कुल रोल की तरह बनाया जाता है। तो हम सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी हमारा ये chicken roll बना हुआ है। ये हाफ कप हमने चिकन लिया था और इसको हमने पीस लिया है, ऐसे देख सकते हैं, बहुत अच्छा। और कढ़ाई में ऑयल को गरम कर लेते हैं, एक टेबल स्पून और थोड़ा सा लिया हमने, हाफ टी स्पून हमने जीरा इसमें डाला और एक बारीक काट कर प्याज हम इसमें डाल देते हैं। गोल्डन ब्राउन हल्का होने देते हैं, ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। हल्दी powder half teaspoon, half teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून ये हमने रेड चिली पाउडर लिया है। फ्लेम को हमने लो रखा हुआ है और इसमें पानी नहीं अभी डालेंगे। और चिकन को इसमें हम डाल देते हैं, जो कीमा हमने तैयार किया हुआ है, इस तरीके से डाल करके हम चला लेते हैं। फ्लेम को अभी हमने लो रखा हुआ है। चिकन में थोड़ा पानी छोड़ेगा, नमक इसमें ऐड कर देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक टीस्पून हमने डाला हुआ है। और इस तरीके से लो फ्लेम पर हल्का सा इसको भूनने देते हैं। चिकन हल्का पानी छोड़ देगा तो ये जलेगा नहीं। और दो चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला हुआ है इसमें, तो खाने वाले चम्मच से हमने मेज़रमेंट किया हुआ है। और इस तरह से हम इसको पकने देते हैं। और लास्ट में इसमें गरम मसाला ऐड करते हैं हाफ टी स्पून, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इस तरह से डाल करके हम इसको पका लेते हैं, चलाते हैं। फ्लेम को हमने थोड़ा सा भी बढ़ा दिया है और ये मसाले हमारे अच्छी तरह से भुन चुके हैं। और ये हाफ कटोरी अभी हमने पानी डाला हुआ है चिकन को अच्छी तरह से पकाने के लिए। चिकन का कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से हमने पानी डाल दिया। पूरा हमने एक कटोरी पानी डाला हुआ है, यानी एक कप हमने पानी डाला हुआ है। इसको हम ढककर पका लेते हैं। पानी सूखने तक इसको चलाते हुए पकाएंगे। चिकन अच्छी तरह से ये गल जाएगा, पक जाएगा, क्योंकि इसको हमने पीस लिया था तो उतना गलाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसका कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। डार्क ये ड्राई हो चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं और इसको ठंडा होने देंगे। और इसमें स्टफिंग के लिए कुछ और इसमें हम तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल में हम इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। उसके बाद इसमें हम डालते हैं बारीक हमने एक प्याज काट लिया है और ऑमलेट जिस तरह से काटते हैं बनाते हैं उस तरह से। और इसमें हम एक मिर्च को डाल देते हैं, हरी मिर्च को, थोड़ा सा धनिया पत्ता, चाट मसाला अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, हम इसमें नहीं ऐड कर रहे हैं। तो इस तरह से हम पूरा मिक्स करेंगे, हल्का गर्म हो तभी मिक्स करें तो अच्छी तरह से ये सॉफ्ट बना रहेगा। तो इस तरह से हमने मिक्स कर लिया। हाफ कप हम मैदा लेते हैं और इसको हम छान लेते हैं। कभी-कभी इसमें कीड़े भी होते हैं तो इस तरह से छान कर ही यूज़ करें। हाफ टी स्पून नमक डालते हैं और बिल्कुल एक पिंच हम इसमें फूड कलर ऐड करते हैं।
तो हलवाई लोग ऐसे ही बनाते हैं, बिल्कुल हलवाई स्टाइल हम बना रहे हैं। एक कप हमने पानी लिया है और थोड़ा थोड़ा डालते हुए अच्छी तरह से घोल तैयार कर लेते हैं Pantras बनाने के लिए। तो इस तरह से देख सकते हैं बहुत अच्छा हमारा ये घोल बन रहा है। इसमें गुठली बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ऐसे चलाते हुए अगर आप इस तरह से करेंगे तो बहुत अच्छा ये ये बैटर बनकर रेडी हो जाएगा। पतला सा बैटर रखना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं। वैसे पतला ही इसका बैटर होता है। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। इस तरह से चम्मच ऐसे पलट कर देखें तो इस तरह से हल्का सा लेयर बन रहा। ये दो टेबल स्पून हमारा पानी बच चुका है। इधर हमने तवे को गर्म कर लिया है। इसमें ज़्यादा ऑयल भी लगा सकते हैं। फर्स्ट में अगर चिकनाई नहीं है तवे में तो ज़्यादा ऑयल लगाएं और चिकनाई है तो कम ऑयल लगाएं। कॉटन के कपड़े से हमने इसमें लगाया हुआ और एक चम्मच डाल करके इस तरह से हम ऐसे फैला लेते हैं इस तरह से। तो ये हमने इस तरह से बना लिया है और एक तरफ से ही इसको सेकेंगे। ऐसे ऊपर से ड्राई जब लगने लगे तब इसको पलटें इस तरह से। काफ़ी सॉफ्ट होता है क्योंकि मैदे से हम बना रहे हैं इस वजह से। और ये देख सकते हैं दिखाने के लिए हमने पलटा हुआ है, एक ही तरफ से ये सेका जाता है। तो ये हमने बहुत अच्छा बना लिया है और इसको हम निकाल लेते हैं। ऐसे ही सभी को बना लेते हैं। तो इस तरह से एक हम बना लिए हैं और इसके बाद हम इसमें और बना करके आपको बनाकर आपको दिखाते हैं। रोल बनाएंगे चिकन का। तो इस तरह से हमने स्टफिंग ये साइड में रखा हुआ है। चम्मच से एक चम्मच या थोड़ा ज़्यादा आप डाल सकते हैं और ज़्यादा भी ना डालें, ऐसे रोल अच्छी तरह से बनना चाहिए। मैदे और पानी का घोल हमने इस तरह से तैयार किया है। इस तरह से ये चिपक जाएगा। ये चारों तरफ से ये साइड में हम लगा देते हैं। इससे सील बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत अच्छा ये खुलेगा नहीं रोल जब बनाएंगे तो। इस तरह से हमने चारों तरफ से लगा दिया है और दोनों साइड से इसको मोड़ेंगे इसके ऊपर। और देख सकते हैं बीच में हमने नहीं रखा हुआ, थोड़ा सा साइड में हमने रखा हुआ है चिकन के स्टफिंग को। और इस तरह से हमने एक साइड मोड़ा, दूसरी साइड भी ऐसे मोड़ते हैं इस तरह से। और ये दूसरी साइड में मोड़ने के बाद ऐसे पलटेंगे, इस तरह से रोल बनाएंगे। अच्छी तरह से संभाल कर इसका रोल बनाएं, बहुत ही सॉफ्ट है। तो इस तरह से हमने रोल को बना लिया है। बहुत अच्छा हमारा ये रोल ऐसे बन गया है। सभी को इसी तरह से हम सील कर देते हैं, बहुत अच्छा ये चिपक जाएगा, सॉफ्ट है इस वजह से। सभी को हमने बना लिया है इस तरह से। और अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। इधर हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। अच्छी तरह से गर्म ऑयल जब हो जाए तो मीडियम फ्लेम पर इसको सेकना है। तो इस तरह से हम बारी बारी से डाल देते हैं। पहले हम दो पीस डाल रहे हैं और एक तरफ जब सिक जाए तो दूसरी तरफ इसको पलटें। बहुत अच्छा इसको crispy होने तक इसको फ्राई करना है। इस तरह से देख सकते हैं बहुत अच्छा हमारा ये फ्राई हो रहा है।
उलट पलट कर ऐसे ही हम सेक लेते हैं। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल taranoorcooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलकर मिल सके सबसे पहले। तो ये देख सकते हैं हमने कितना crispy ये बना लिया है, बहुत ही टेस्टी हमारा बना है। और इसे आप चटनी के साथ सर्व करें। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखाऊंगी, ये काफ़ी गर्म है और इसमें भाप भी आपको दिखेगा, धुआं धुआं सा। तो इस तरह से ये जितना देखने में टेस्टी लग रहा है उतना खाने में भी टेस्टी है। तो देख रहे हैं कितना अच्छा हमारा ये pantras बनकर रेडी है। chicken roll इसे बोलते हैं, बहुत जगह अलग-अलग नाम से जाना जाता है। ज़रूर ट्राई करें।